हम लोग भगवत गीता के दूसरे अध्याय के तेरहवें श्लोक को चर्चा करेंगे। बहुत प्रसिद्ध श्लोक है, प्रभुपाद इसको कई बार कोट किए हैं और हम लोग उस पर चर्चा करेंगे विभिन्न आचार्यों की टीकाओं के सहित। हम लोगों ने 2.12 में क्या सुना था? वैसे तो सब लोग को श्लोक याद ही हो गया होगा। न त्वेवाहं जातु नासं न त्वं नेमे जनाधिप न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम। अर्जुन के शोक को नष्ट करने के लिए इससे पहले वाले श्लोक में भगवान क्या बोले थे? अशोचानन्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश भाससे भाषसे गतासून गतासूंश्च नानुशोचन्ति पंडिताः। तो तुम जो नित्य ही शोक के लिए वस्तु नहीं है उसके लिए तुम निरंतर शोक कर रहे हो, क्योंकि जो पंडित हैं वह उस वस्तु के लिए शोक नहीं करते जिससे प्राण निकल जाते हैं, अर्थात स्थूल शरीर, और उसके लिए भी नहीं शोक करते जिसके जिससे प्राण नहीं निकलते हैं, अर्थात सूक्ष्म शरीर, और च मतलब आत्मा। ठीक है। उसके बाद नित्यत्व को, आत्मा के और भगवान के नित्यत्व को नित्यत्व को सूचित करने के लिए भगवान ने ये श्लोक बोला, न त्विवाहम जातु नासम न त्वम नेमे जनाधिपा। ऐसा कोई समय नहीं था कि मैं नहीं था, भगवान नहीं थे और अर्जुन नहीं थे और अन्य राजा नहीं थे, और ऐसा भी नहीं हो कि भविष्य में हम लोग नहीं रहेंगे। तुम्हारा ये कहना कि मारे जाएंगे, हमको दुख होगा, ये बात गलत है। अब आपको याद हो कि श्रीधर स्वामी जी टीका में बोले थे कि भगवान का आविर्भाव तिरोभाव होते हुए भी भगवान दिव्य हैं। तो अर्जुन क्या, ये तो आपकी संबंध में हम बात समझ रहे हैं, लेकिन जीव का तो देह का परिवर्तन हम देख रहे हैं ना। जीव तो देखिए जन्म लेता हुआ दिख रहा है, उसका देह परिवर्तित होते हुए दिख रहा है कर्म के अधीन होकर के। तो जीव के संबंध में बात समझ में नहीं आ रही है कि वह अपरिवर्तनशील है। आपकी बात स्वीकार कर रहे हैं, आप जो है परिवर्तनशील रहित हैं, आप भगवान हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जीव जीव तो परिवर्तित होते हुए दिख रहा है। और आप देखा था, हमने प्रश्न किया था कि आप में से लोग परिवर्तित, आपने देखा आप लोग परिवर्तित हो गए, तो तुरंत हाँ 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 परिवर्तित हो गए, तुरंत हम लोग बोल दिए, बोले थे कि परिवर्तित हो रहे हैं, लेकिन हम लोग परिवर्तित नहीं हो रहे हैं। तो उसी बात को एड्रेस करते हुए श्लोक बोल रहे हैं कि यद्यपि जीव इस जगत में देह का परिवर्तन करते हुए देखता है, लेकिन जो धीर पुरुष है वह उससे मोहित नहीं होता। वह इस शरीर की परिवर्तन की अवस्था को देखकर मोहित नहीं होता है, और जब देह का परिवर्तन होता है शरीर छोड़ते समय, तब भी वह मोहित नहीं होता है। तो ये लिंक श्रीधर स्वामी कह रहे हैं, अन्य आचार्यों ने भी अलग अलग लिंक दिए, लेकिन हमको ये लिंक बहुत अच्छा लगा था कि भगवान का तो नहीं हो रहा है, जीव का तो हम होते हुए देख रहे हैं, तो कहते हैं ना जीव का भी नहीं हो रहा है, केवल उसके देह का परिवर्तन हो रहा है, या कह लीजिए उसका देह भी नहीं, जिस देह में वो रह रहा है वो उसका परिवर्तन हो रहा है।
हमारा देह नहीं है, ये हमारा लीवर वीवर नहीं है। हमारा लीवर, हमारा गॉल ब्लडर, मेरा ये, मेरी टांग, मेरी आंख <laughs> कि नहीं? बड़ा मेरा मेरा करते हैं, लेकिन मेरा नहीं है भाई साहब, मेरा नहीं है, मुझे दिया गया है कुछ समय के लिए। सो लेट्स स्टार्ट. कौन चांट करें? हाँ, भगवद गीता दूसरा अध्याय तेरहवां श्लोक। देहिनोऽस्मिन् यथा देहे
देहिनोऽस्मिन् यथा देहे
कौमारं यौवनं जरा
कौमारं यौवनं जरा
तथा देहांतर प्राप्ति
तथा देहान्तरप्राप्तिर्
धीरस्तत्र न मुह्यति।
धीरस्तत्र न मुह्यति।
आज तो बहुत सारी आत्माएं आई हुई हैं, वेरी गुड। देहिनो अस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा
देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा
तथा देहांतर प्राप्तिर्धीरस्तत्र न मुह्यति।
तथा देहान्तरप्राप्तिर्धीरस्तत्र न मुह्यति।
ये श्लोक याद होगा, आंख बंद करके बोली। देहिनो अस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा
देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा
तथा देहांतर प्राप्तिर्धीरस्तत्र न मुह्यति।
तथा देहान्तरप्राप्तिर्धीरस्तत्र न मुह्यति।
यद्यपि मेरी बहुत इच्छा है इसके पारायण का, मतलब उच्चारण कराने की, लेकिन मैं कराऊंगा नहीं, मैं आगे बढ़ जा रहा हूँ क्योंकि बहुत कुछ बोलना है, बहुत कवर करना है। 61 पेज में जहाँ तक पहुँच जाए वहाँ तक पहुँच जाएंगे। जिस प्रकार शरीरधारी आत्मा इस वर्तमान शरीर में बाल्यावस्था से तरुणावस्था में और फिर वृद्धावस्था में निरंतर अग्रसर होता रहता है, उसी प्रकार मृत्यु होने पर आत्मा दूसरे शरीर में चला जाता है। धीर व्यक्ति ऐसे परिवर्तन से मोह को प्राप्त नहीं होता। <clears throat> देखिए, पहले अन्वय समझाएंगे, उसके बाद आगे बताते हैं। देहिनः शरीरधारी का, जैसे हम लोग वस्त्रधारी हैं, वस्त्र हमारे हैं ये नहीं कहा जा सकता, जबकि हम लोग कहते रहते हैं, खरीद के ला ले आते हैं, कोई बना देता है, उसको हम धारण कर रहे हैं। हम वस्त्र नहीं हैं, वस्त्र को धारण किए हुए हैं। शरीरधारी, वस्त्रधारी, गॉट इट? अस्मिन देहे, किसी और देह में नहीं, इसी देह में, इस शरीर में, यथा कौमारम यौवनम जरा तथा। जब बोलते हैं यथा, यथा का मतलब होता है दृष्टांत। ये समझ लीजिएगा कि दृष्टांत का उपयोग क्या होता है। कोई बात अगर नहीं समझ में आती है तो दृष्टांत वो दिया जाता है जो जगत में दृष्ट है। दृष्ट मतलब देखा जा रहा है, तो उसको देख करके व्यक्ति समझ जाता है कि क्या सिद्धांत बोला जा रहा है। ओके, क्या दृष्टांत दे रहे हैं? जिस प्रकार कौमारम यानी कुमारावस्था, यौवनम मतलब युवावस्था तथा वृद्धावस्था होती है व्यक्ति को, इस देह को प्राप्त होता है, तथा उसी प्रकार देहांतर प्राप्ति, अन्य शरीर की प्राप्ति होती, देह का अंतर।
ये जो शरीर है वह पिछले जन्म के शरीर से अलग है कि नहीं? ये ये भी नहीं कहना चाहिए, ये का मतलब जो जन्म ले रहा है उसकी बात कर रहे हैं, क्योंकि जो जन्म लिया है वह उस देह से भी आपका ये देह बिल्कुल अलग है। आपका मतलब आप स्वीकार कर लीजिए जिस देह में हम लोग हैं, थोड़ा समझ पा रहे हैं। इस शरीर, इस जीवित अवस्था में भी हम देह के परिवर्तन को देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं? हमारे कृपा अच्युत प्रभु को देखिए सब लोग, और आप बताइए कि ये दो साल की उम्र में कैसे लगते होंगे, कितने क्यूट लगते होंगे। अभी भी क्यूट लगते हैं, लेकिन पहले कैसे लगते होंगे? नहीं लगा सकते। चलिए ये थोड़ा अधिक इनकी बॉडी की उम्र है। अंकित दुआ प्रभु तो जरूर क्यूट लगते होंगे बचपन में, नहीं <laughs> ना। और चलिए अब किसी को ना देखिए, मेरे को तो आप आपको पता नहीं सकते हो। अब मैं इतना, मैं खुद ही देख रहा था उस बच्चे को, उस बच्चे को जो दो साल का था, इतना प्यारा गोलू मोलू, ये like you will really like to see that boy, उससे क्यों एकदम छोटू सा, उस गोलू मोलू से, वो शरीर कहाँ गया? उसको अगर रख दिया जाता तो कोई कोई बोल नहीं सकता, मैं खुद भी नहीं बोल सकता कि मैं ये वो शरीर हूँ, मैं वही लड़का हूँ जो उस प्रकार से जन्म हुआ था। अब ये बताइए, देखने के बाद भी विश्वास ना करे कोई व्यक्ति को आप प्रीचिंग कीजिए तो पहले इस बात को पकड़िए, आप ये मत पूछिए कि भगवान कौन है, वो बहुत बहुत बात विवाद करेगा। इस बात में उसको पकड़िए कि भाई तुम कौन हो, ये गोलू मोलू थोलू सा जो छोटा बच्चा था वो हो कि अब तुम अभी जो खूंखार दिखते हो वो हो, <laughs> जैसे भी कौन हो तुम बताओ। बिल्कुल बिल्कुल अलग दिखता है। कुछ कुछ आप 20 साल और 30 साल में साम्यता बिठा सकेंगे, लेकिन आप और पीछे चले जाएंगे तो वहाँ कोई साम्यता भी नहीं बिठेगी, एकदम शक्ल भी नहीं मैच करती। यहाँ कभी किसी भी उपस्थित व्यक्ति को देख करके आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि वो दो साल में कैसा दिखता होगा, जैसे आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि पिछले जन्म में हम कैसे दिखते होंगे। तो क्या देह का परिवर्तन सबको दिख रहा है? Yes. So how can we talk about believing और not believing? विश्वास और अविश्वास की बात क्या है? जो चीज़ दिख रही उसमें भी अविश्वास करेंगे। और इस पूरे देह के अंतरण में हम लगातार क्या मानते हैं? मैं ये देह हूं। कौन सी देह है जिसमें अभी आप हैं? Is it not? लेकिन जो धीर व्यक्ति है वह प्रभावित नहीं होता। अब इसका बहुत बड़ा रहस्य है, इसको आगे पहले पढ़ लेते हैं। धीरः तत्र न मोह्यति, धीर व्यक्ति वहां मोहित नहीं होता। वहां तत्र मतलब होता है वहां, मतलब उस विषय में, देह के परिवर्तन में मोहित नहीं होते। मोहित नहीं होते मतलब वो कभी नहीं मानते। जब वो इस शरीर में हैं तब भी नहीं मानते कि वो शरीर हैं, और शरीर छूटने के बाद ये नहीं मानते कि मैं मर गया।
शरीर में रहते हुए भी नहीं मानते कि मैं मर गया कभी। क्या आप मानते हैं कि दस साल का शरीर अब परिवर्तन हो गया तो क्या मर गए? सात साल में शरीर का पूरा परिवर्तन हो जाता है हर कोशिका का, क्या हम मानते हैं कि मर गए? जो अज्ञान में है वह भी नहीं मानता है, तो धीर पुरुष कैसे मान सकता है? अब इस बात को समझने का प्रयास कीजिए, ये शब्द बहुत गंभीर है और सबसे गंभीर शब्द है धीर। जो व्यक्ति आत्म संयम कर रहा है, इंद्रियों को संयमित करता है, उसमें ये क्षमता आती है कि वह अपने को आत्मा, अपनी आत्मा को, अब स्वयं को शरीर से पृथक देखने, देख सके। नहीं तो जितना व्यक्ति इंद्रिय तृप्ति करेगा उसकी चेतना ढकती जाती है और वह इसी भावना से ग्रसित रहता है कि मैं ये देह हूँ। ये जाप करने से, भक्ति करने से अपने आप ही अविद्या नष्ट होती है और आपको एटलीस्ट बिगनिंग स्टेजेस में कुछ कुछ रियलाइजेशन होता है, डायरेक्ट रियलाइजेशन कि मैं ये देह नहीं हूँ। अब इसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता है। जो व्यक्ति जाप करते हैं नियमित रूप से, भगवान की भक्ति करते हैं, भगवान की कृपा से कभी-कभी वो पर्दा हटाया जाता है हल्का सा, ग्लिम्स ऑफ रियलाइजेशन कि आप शाश्वत व्यक्ति हैं। This can not be given, like not be purchase by money और एनीथिंग। आपको भजन करना होगा तब समझ में आएगा। मैं समझता हूँ सभी को कभी तो क्लिक करता ही होगा कि मैं ये देह नहीं हूँ। रोज ही होता होगा नहीं? <laughs> रोज नहीं होता, कभी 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 हिट नहीं किया आप लोगों को ऐसे कि हम देह नहीं है। विशेष कर से जब आप बहुत बीमार पड़ गए हों तब आपको काफ़ी लाइक उस परेशानी की वजह से नहीं, somehow that it just it makes sense कि हम ये देह नहीं है। <sighs> एनीहाउ, तो ये सब बातें हैं। तो यानी कि उसका लिंग से क्या संबंध है? भाई ऐसा नहीं है कि जो देह परिवर्तन हो रहा है उससे जीव परिवर्तनशील हो गया ना, लेकिन जो धीर व्यक्ति हैं वही इस बात को समझ पाएँगे, और नहीं तो आप कितना भी लोगों को समझाते रहिए वह समझ नहीं पाएँगे कि हम लोग देह नहीं हैं। ये यहाँ से आत्म साक्षात्कार शुरू होता है। जब ये समझ में आया कि मैं आत्मा हूँ, देह नहीं हूँ, और देह के कारण मैं कष्ट भोग रहा हूँ यहाँ पे, तो व्यक्ति सोचेगा ना कि मुझे दोबारा देह कैसे नहीं प्राप्त हो। इसलिए भगवान इस प्रकार का बेस बना रहे हैं। ठीक है। देहिना अस्मिन यथा देहे, देहिना जो शरीरधारी है, अस्मिन देहे इस देह में, यथा जिस प्रकार, कौमान कौमारम यौवनम जरा। कौमार का मतलब होता है बचपन, पाँच साल के बाद को कौमार कहते हैं, और उसके पाँच साल तक कौमार कहते हैं, उसके बाद पौगंड कहते हैं, फिर युवावस्था आती है, है ना, ऐसे कुछ रहता है। और यौवनावस्था होती है सोलह साल से लेकर के ऐसे कुछ है। और जरा हमारी अब शुरू हो गई है, चालीस साल के बाद सब जरा वरा शुरू हो जाती है, बुढ़ापा शुरू हो जाता है।
तथा उस प्रकार देहांतर प्राप्ति, जैसे इस जीवन में अपने कौमार यौवन जरा, उसमें देहांतर की प्राप्ति हो रही है, देह का परिवर्तन हो रहा है, हम लोग बड़े नहीं हो रहे हैं, देह का परिवर्तन हो रहा है। उसी प्रकार से अल्टीमेट देहांतर प्राप्ति मतलब शरीर पूरा छोड़ करके आत्मा दूसरे शरीर को प्राप्त कर जाएगी, तो उस धीरस तत्र, उस परिवर्तन के विषय के संबंध में धीर व्यक्ति मोहित नहीं होता है। वह कभी नहीं मानता है कि मैं मर गया। और बात समझ लीजिएगा कि मोहित होने का मतलब होगा कि वह शोक भी करेगा, और शोक करेगा तो अपने कर्तव्यों को करना भूल जाएगा। श्रीधर देखिए, देहिन अर्थात देह अभिमानी जीव का, अब ये बड़ा रुचिकर है। देह अभिमानी जीव मतलब जो ये मान रहा है कि मैं देह हूं, ये अर्थ है। अस्मिन अर्थात स्थूल देह में, सूक्ष्म देह की बात नहीं हो रही है, क्योंकि सूक्ष्म देह का कौमार और क्या है, असंग, ऐसा श्लोक है वो, प्रसंग यश जरम पाशम क्या है, प्रसंगम अजरम पाशम। ये जो सूक्ष्म शरीर का पाश है, इसमें एक गुण है कि ये वृद्ध नहीं होता है। ठीक है, तो अस्मिन मतलब स्थूल देह में, स्थूल देह की बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि दिख रहा है, दिखाई पड़ रहा है कि नहीं कि शरीर का परिवर्तन आप देख रहे हैं। ये कौमार्य और युवा और बुढ़ापा, ये तीन स्टेजेस तो स्थूल शरीर की है ना। बुढ़ापे का मन भी वैसा ही रहता है, just in case you want to know, बुढ़ापे का मन भी वही रहता है जो जवानी का मन था, अगर शरीर से भगवान की सेवा नहीं करिए तो। तो कह रहे अस्मिन अर्थात स्थूल देह में कौमार आदि अवस्था देह के निबंधन से ही होती है। देह के निबंधन मतलब देह का बंधन, देह की आसक्ति के कारण आत्मा उसमें है और उस, उस देह से बंधी हुई है। तो वह इस प्रकार से आत्मा तो यद्यपि चेंज नहीं करती है, लेकिन वह शरीर के परिवर्तन में को देख रही है, कह सकते हैं अनुभव कर रही है। निबंधन मतलब नितराम बंध, अच्छे से बंधन हो, बंधन होने के कारण देह से बंधी हुई है ना, सूक्ष्म शरीर के द्वारा स्थूल शरीर से देह आत्मा बंधी हुई है। आत्मा जाते ही क्या देह में कोई परिवर्तन आता है? क्या देह बढ़ता है? छोटे बच्चे, मान लो किसी छोटे बच्चे की मृत्यु हो जाए तो अब वह बढ़ता नहीं है, अगर बढ़ने, अगर उसे बढ़ना कहा जाए, वैसे देह का कोई परिवर्तन नहीं होता, केवल देह का विघटन होना शुरू हो जाता है। बूढ़ा भी नहीं होता है वो। मान लो कोई व्यक्ति चालीस साल का व्यक्ति है, वो मर गया, तो ऐसा नहीं कि नहीं अब ये बूढ़ा होगा देह उसके बाद शरीर मरेगा या गलेगा, उसी क्षण शरीर विघटित होना शुरू हो जाता है। डू यू एग्री? तो वो आत्मा है, उसकी वजह से शरीर में परिवर्तन हो रहे हैं, लेकिन आत्मा में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है।
ठीक है। देह के निबंधन से ही होती है, ना कि स्वतः आत्मा की होती है। इज इट ऑल क्लियर? जो देह अभिमानी जीव है, जो मान रहा है कि मैं देह, उसकी देह में परिवर्तन हो रहा है लेकिन उसमें नहीं हो रहा है। ऐसा नहीं है कि देह मानने लग जाएँगे तो आत्मा परिवर्तित होने लग जाएगी। जस्ट इन केस आप सोच रहे हो कि हम मर जाएँ, हम मर सकें, तो ऐसा संभव नहीं है। क्यों नहीं है रामकृष्ण को बताइए। मान लो भाई एको बहुनाम यो विदधाति कामान, भगवान अकेले सभी की इच्छाओं को पूरा कर रहे हैं, तो मान लो मैं मरना चाहूं तो भगवान क्यों, रियली मरना चाहूं तो भगवान इच्छाओं क्यों नहीं पूरी कर रहे हो?
हमारा स्वरूप ही ऐसा है कि हम सोल की बात करें तो मर ही नहीं सकता।
सो, हम और सोल में क्या अंतर है?
मतलब ये सोल कभी मर ही नहीं सकता, स्वरूप ही उसका वैसा है।
भगवान असंभव इच्छाओं को पूरा नहीं करते और मार के आपको मार के करेंगे भी क्या? चलिए ठीक है, आगे पढ़ लें। स्पष्ट हो गया, देह अभिमानी का देह परिवर्तित हो रहा है, लेकिन वह स्वतः, स्वतः मतलब आत्मा स्वयं कभी नष्ट नहीं होती। और पूर्व अवस्था के नाश होने पर एवं नई अवस्था की उत्पत्ति होने पर भी उसे यही ज्ञान रहता है कि मैं यह देह हूं। This is very funny, many many things that can be spoken this, बहुत रुचिकर है। जो माता जी यहाँ पे हैं वो पिछले जन्म में प्रभु जी हो सकते थे कि नहीं? <laughs> काफी इंटरेस्टिंग है। और आपको पता, शायद आप सोचे हो सकता हो कि मैं एक माता जी रहा हूँ पिछले जन्म में, क्या हो गया बाबा को, <laughs> ज्यादा जूस पी लिया इन्होंने। ये स्वीकार करना प्रभु जी के लिए कठिन होगा, लेकिन ये सीधी सीधी बात है। अगर हम प्रभु जी थे या माता जी कुछ भी थे, पिछले जन्म में प्रभु जी के बारे में सोच रहे थे, इसलिए प्रभु जी प्राप्त हो गए हैं शरीर। और माता जी लोग इनकार नहीं कर सकते, जरूर बहुत स्त्री आसक्त पुरुष होंगे ये, या तो स्त्री आसक्त पुरुष होंगे, या अपने, या तो आपने अपने पति के, पत्नी के बारे में बहुत आसक्त होंगे, या फिर अपनी बेटी में बहुत आसक्त होंगे, या प्रेमिका में होंगे, कहीं पे होंगे, तभी स्त्री शरीर प्राप्त हुआ है। लेकिन अब आप ये तो नहीं मान रहे हैं कि मैं पुरुष हूं, या मैं ये मानूं कि मैं स्त्री हूं। <laughs> काफी इंटरेस्टिंग है कि जो जिस देह में होता है उसमें वही मानता है कि मैं वही हूं। तो बड़ा इंटरेस्टिंग है कि पूर्व अवस्था के नाश होने पर एवं नई अवस्था की उत्पत्ति होने पर यही ज्ञान रहता है। ऐसा अमेजिंग, ऐसा नहीं कि हम कुछ और मान सकते हैं। We have, we are restricted कि हम यही मानेंगे कि मैं ये देह हूं। क्वाइट अमेजिंग। हाँ, इंद्र का एग्जाम्पल, वो सुअर बन गए थे शाप से, किसके? ब्रह्मा जी के शाप से।
तो वो यही मान रहे थे कि वो सुअर है। <laughs> और जब उनसे पूछा गया कि चलो भाई अब स्वर्ग चलो, <laughs> तो कहते हैं स्वर्ग में ये मिलेगा जो मैं खा रहा हूँ। कहते हैं वो तो नहीं मिलेगा। कहते हैं ना मैं नहीं जा रहा, और इतनी प्यारी मेरी पत्नी है <laughs> सुअर नहीं, और इतने प्यारे प्यारे क्यूट बच्चे हैं, इनको छोड़ के मैं कैसे जा सकता हूँ। तो ब्रह्मा जी फिर उनके बच्चों को, पत्नी को पानी में फेंक दिए, मर गई वो पत्नी, मतलब सुअरनी। <laughs> सुअरनी और सुअर। सी दिस इज अ बहुत बड़ा बंधन है, ये बहुत बड़ा बंधन है। जिस देह में रहेगा उसी देह में अपने आप को मानेगा। इसमें मैं थोड़ा टेंजेंशन, टेंजेंट में जाऊंगा, दशम स्कंद में ले चलते हैं आपको। वसुदेव जी कंस को समझा रहे हैं, <laughs> यही बात ज्ञान दे रहे हैं, कह रहे हैं देखो भाई वो देखिए वो कीड़ा, देखिए कीड़ा, एक कीड़ा पत्ता खा रहा होता है, कहते हैं कैटरपिलर बोलते हैं इंग्लिश में, तो एक पत्ते को छोड़ने से पहले दूसरा पत्ता पकड़ लेता है। अच्छा दूसरा एग्जाम्पल बहुत अच्छा, यही देहांतर के बारे में कि एक आप लोग चलेंगे यहाँ पे तो एक आगे का डग जो है वो पहले रखेंगे फिर दूसरा उठाते हैं, तो अगला शरीर तैयार होता है उसके बाद पिछला छूटता है। और ये इस देहांतर में आप देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं, देह मिलते जा रहे हैं और पीछे वाले छूटते जा रहे हैं, देह मिलते जा रहे हैं और पीछे छूटते जा रहे हैं। जिस देह में आप लोग आए थे उसी देह से बाहर नहीं जाएंगे आप, और ना मैं उस देह से जाऊंगा। हमें तो लग रहा है कि कोई परिवर्तन नहीं हो रहा आप में, लेकिन नहीं, आप जानते हैं बाल उग रहा है, हर दिन मैं सोचता हूँ क्या फिर शेव करना पड़ेगा, अब हम ठीक है इससे इत-, इतने में हम चला लेंगे क्लास में, दो तीन दिन में फिर शेव करने के लिए कुछ कुछ दाढ़ी निकलने लगती है शरीर में। परिवर्तन है कि नहीं? अद्भुत बात यह कि देखने के बाद भी हम नहीं देखना चाहते हैं, देखने के बाद भी हम नहीं देखना चाहते हैं, ठीक है। हाँ, और उसके बाद तो फिर वसुदेव जी कहते हैं आप इतना चिंता क्यों कर रहे हैं मरने की, आत्मा नहीं मरता है। वो कहते हैं नहीं, लेकिन राजा की देह नहीं मिलेगी ना, <laughs> राजा की देह में मैं खूब भोग भोग रहा हूँ। मैं तनिष प्रभु को पूछ रहा था कि भाई हम तो उसे फल वल खाने अच्छा लग रहा है, तो ये राजा लोग कितना भोग करते होंगे। कहते हैं आप कल्पना नहीं कर सकते कि राजाओं के लिए क्या क्या भोग की व्यवस्था होती है, खाने खाने की बात कर रहे तो। तो कंस मानो आर्गुमेंट करे कि भाई राजा का देह नहीं मिलेगा ना तो ये भोग तो छूट जाएंगे, इसलिए मैं देव, देवकी को मार रहा हूँ। कहते हैं नहीं, यही बात बोल रहे, जिस देह में जीव जाता है उसको वही भोग अच्छे लगते हैं, और वो यही मानता है कि वह देह है, इसलिए आप चिंता मत कीजिए। समझ पा रहे हैं इस बात को? किसी को अनकंफर्टेबल लग रहा है अपना देह, यद्यपि बहुत अनकंफर्ट दे रहा है, लेकिन किसी को दिक्कत नहीं है। सुनिए, महाराज बहुत अच्छा बोल रहे थे, एक बुढ़िया थी बिहार में <laughs> और महाराज को बोलती मैं मरना चाहती हूँ, मैं मरना चाहती हूँ। तो महाराज, हाँ जो भी है, हाँ कहे कि भगवान, हाँ यमराज जी शायद भूल गए, मुझको मारना नहीं चाहते। तो भगवान कैसा करो, ये दो करंट के तार पकड़ लो और मर जाओ। अरे ऐसे तो ना मरूंगी।
तो ये ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जिस देह में रहेगा यही मानेगा कि मैं वो देह हूँ, है कि नहीं? और उसी के भोगों से वो संतुष्ट भी रहता है, वो चाहे सुअर भी बन जाए। जब हम देवता बनेंगे ना, मान लो देवता बन गए गलती से, वो गीता के पांच श्लोक पढ़ करके, <laughs> तो वहां यही मानेंगे कि मैं देवता हूं। ये अज्ञान, ये मिथ्यांकार देवताओं को भी खूब पकड़ा हुआ है। ये मत सोचिएगा कि वो नहीं मान रहे हैं। This is not easy. Self realization is not eating chips. ये बात हम भूल जा रहे हैं। अभी मैं रा, रा, रामकृष्ण प्रभु से भी चर्चा कर रहा था, ये लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि कितना पेमेंट करना पड़ेगा <laughs> सेल्फ रियलाइजेशन के लिए, और इसके लिए खूब सुनना की ज़रूरत होगी, तब तो टिकेंगे, नहीं तो भाग जाएंगे। हमको लगेगा ये तो बहुत पेमेंट किया जा रहा है, और हम ये नहीं समझ पा रहे हैं कि ये देह का पेमेंट, अपनी जो भौतिक इच्छाओं को हम अगर रहने देंगे तो ये पेमेंट के रूप में प्राप्त हो जाएगी, और फिर कितने कष्ट होंगे। We have to be super convinced about this. अगर आप यह भी कहें कि हमारे देह के दर्द के कारण हम भजन नहीं कर रहे हैं, तो समझना चाहिए ना कि ये देह दर्द देने के लिए है, दर्दनाक देह है, दर्दनाक देह। <laughs> तो मैं बोल रहा हूं कि क्या ये शरीर हमको बहुत सुख दे रहा है? ऐसा मत सोचिएगा कि, कि मतलब यहाँ पे उपस्थित किसी व्यक्ति को बस आप ही को कष्ट है, मेरे को भी शरीर में कोई कष्ट होगा, और हमसे आधी उम्र वालों को भी कष्ट होगा, और चौथाई उम्र वालों को भी बहुत कष्ट होगा, सबको रहता है। कलयुग में तो स्पेशली कोई स्वस्थ रहे तो आश्चर्य करिएगा। कह रहे नहीं, आओ, ज़्यादा नहीं बोलना चाह रहे, बस ये बोलना चाह रहे कि ये बार बार सुनना हमने जरूरी है कि मैं ये देह नहीं हूँ, क्योंकि उसके उल्टी की उल्टे कार्य हम अधिक करते हैं, जिसके द्वारा हम ये मानते रहेंगे कि हम देह हैं। इस प्रकार इस देह के नाश होने पर सूक्ष्म देह के निबंधन के कारण, सूक्ष्म देह की रस्सी मान लो पकड़ी हुई है, सूक्ष्म देह समझते हैं मन बुद्धि अहंकार का, उसके कारण दूसरे स्थूल देह की प्राप्ति होती है, परंतु उससे आत्मा का नाश नहीं होता है। स्पष्ट है। अब बड़ा इंटरेस्टिंग बात बोलते हैं, अब ये कैसे कह रहे हैं कि सूक्ष्म देह नष्ट नहीं होता है? क्योंकि हम देखते हैं कि नवजात शिशु में भी स्तनपान आदि प्रवृत्ति का प्रदर्शन पूर्व के संस्कार के कारण होता है। Is it not like super tasty श्रीधर स्वामी पाद की जय, अमेजिंग ना। ये देखो कितना उन्होंने ध्यान दिया है कि एक बच्चा जो पैदा हुआ उसको तो भाषा भी समझ में नहीं आती, उसे कैसे मालूम चल जाता है कि कहाँ से दूध पीना है, क्या करना है, जो भी। और यह भी आप देखेंगे थोड़े बड़े हो जाएं, आप लोग का अनुभव हो कि दो भाई हैं, हमने जैसे मेरी बहन की दो लड़कियां हैं, तो एक लड़की तो बहुत शांत है और दूसरी लड़की एकदम एकदम खुर्राट कहते हैं ना, बहुत डांट लगाते हैं। हाँ, आप लोगों के घर में भी ऐसा हुआ कि जैसे आप लोग सब शांत हैं, है कि नहीं, और आपके भाई जो है वो बहुत हाँ, मतलब गुस्सा होते होंगे, या, या फिर कभी कभी एक ही आप लोग के तो शायद तीनों ही लोग ऐसे अच्छे हैं, प्रद्युम्न प्रभु और प्रेम कृष्ण प्रभु और उनकी बहन भी तो चिल है सब लोग। कहीं कहीं तीनों लोग चिल होते हैं, लेकिन फिर भी स्वभाव में अंतर आता है। तो वह क्यों आ रहा है बताओ, एक ही माता पिता से जन्मे, तो वो सूक्ष्म शरीर के पूर्व संस्कार के कारण होता है।
This is very nice. इसको ऐसे समझ लीजिए तो बहुत आसानी से समझते, बहुत आसानी से आप लोग समझ लेंगे। स्मार्टफोन में आजकल वो अपने ईमेल से आप लॉगिन करते हो ना, तो आपको पता है कि वो इस ईमेल से लॉगिन करेंगे तो पिछले फ़ोन के कॉन्टैक्ट खटाक से प्रकट हो जाते हैं, जबकि कोई वस्तु नहीं है, कोई चिप विप की बात भी नहीं होती है। आप चिप भी ना डालें, केवल लॉगिन कर जाएं तो सारे जो डेटा है पहले का वहाँ पे आ जाता है। व्हाट्सएप में भी होता है सर से, टेलीग्राम, हाँ टेलीग्राम में तो इस नंबर से डाल दो सारा कुछ पुराना आ जाता है। तो वो सूक्ष्म शरीर कंटिन्यू रहता है। ये बात लोगों को पता नहीं है। ये देखिए, ये बहुत प्रेरणादायक बात है। मान लो आप इस जीवन में कुछ भक्ति में संघर्ष कर रहे हैं, हो सकता हो कि अभी समाप्त हो जाए, वैसे अगर अच्छे से भक्ति करें तो बहुत जल्दी समाप्त हो जाता है। लेकिन ये समझ लीजिए कि जो काम आप रेगुलरली कर रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, जो काम आप रोज कर रहे हैं उसकी छाप बहुत गंभीरता से आपके मन में जाती है। कितने लोगों को अरहर दाल चावल खाना बहुत अच्छा लगता है, मैं हमारी पार्टी में, ओके हाँ, अरे आप लोग भी इसी पार्टी में हैं, वाह ठीक है, ओके। बहुत सिंपल उदाहरण मैं दे रहा हूँ। आप जो लोग भी अरहर दाल खा रहे हैं, चावल खाते हैं, आप देखेंगे एक नेचुरल इंक्लिनेशन उसके प्रति, और वो क्यों हुआ, वो रोज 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 करते हुए, पहले से कुछ टेस्ट था उसको रोज करते करते देख रहे हैं आप लोगों को, जो लोगों को अच्छा लगता है उनको को हुड़क हुड़क समझते हैं, इस लाइक खुजली <laughs> कुछ तरफ लगी, क्यों अरहर दाल क्यों नहीं बन रही है ना, चावल क्यों नहीं बन रहा है, is it, do you feel like that? हाँ होता है। Uh, मैं नहीं समझ रहा हूँ कि लाइक इसी प्रकार से आप लोग को वो वस्तुएं खाने की इच्छा होती है जो आप बहुत कभी खाए हों। जैसे मैंने दो ही बार ड्रैगन फ्रूट खाए हैं, अब खाली नाम बोल रहा है, ऐसे कोई विशेष इच्छा नहीं आती, लेकिन आप जो कार्य रोज करते हैं उसमें उसकी छाप आपके मन पे बहुत पड़ती है। Is it not encouraging? Super duper encouraging, supremely encouraging for me कि कैसा भी लगे लगे रहो। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे। मुझे अपने स्वास्थ्य के संबंध में बड़ा खतरा लगता है कि गीता क्लास दे पाऊंगा कि नहीं दे पाऊंगा, ये भागवत तो नहीं छूट जाएगी। Because doing it every day every day every day it is become like an, not as how to say, मैं प्राउडली नहीं बोल रहा हूँ, जस्ट बिकम एन एडिक्शन। नहीं कि गीता अभी क्या करना, दस बजे गीता पढ़ना है। इसी प्रकार से जो व्यक्ति रोज साधना करके निंदा करता है तो उसको लगता है कि ब्रेकफास्ट तो आज हजम नहीं हो रहा, खट्टी डकार आ रही, क्या हो गया, कुछ भक्त बाल नहीं हुआ है हमारा। बहुत इंपॉर्टेंट है हैबिट्स को कल्टीवेट करना, समझ पा रहे हैं? मैं इससे एक बहुत बड़ी शिक्षा ग्रहण कर रहा हूँ कि भले हम भगवान के पास ना पहुँच पाएँ तुरंत, या जब भी कभी जब पहुँचेंगे भगवान देखेंगे, लेकिन संस्कार तो बनाने चाहिए ना कि हम खूब जप कर रहे हैं इत्यादि, या भगवान के बारे में पढ़ रहे हैं, और ये संस्कार आप जानते हो तो कभी नष्ट नहीं होते।
हो सकता हो अगले जन्म में पैदा होते ही हम लोग गाना चालू कर दे, संसार दावा, <laughs> you know, Hare Krishna. This is supremely encouraging. मैं बता रहा हूँ, हमें बहुत सारे भक्त दिख रहे हैं जो इस समय कुछ लोग हैं जो अपनी साधना के प्रति थोड़े से स्ट्रगल करते हैं, but just don't be discourage, keep on doing it, करते रहिए, करते रहिए। एक भक्त साढ़े नौ बजे माला समाप्त की, हम सुबह की बात कर रहे हैं, बड़े दुखी। हमने कहा दुखी मत हो, हम तो ऐसे लोगों को जानते हैं दीक्षा के बाद बहुत से लोग तो माला ही छोड़ दिए हैं, या छः बजे तक माला छः बाकी है, कोई दिक्कत नहीं है, माला कहाँ जा रही है। <clears throat> ये तो एक खतरनाक व्यक्ति की ट्रेनिंग है जिसकी वजह से आप लोग परेशान हो रहे हैं, नहीं तो किसी को चिंता होता नहीं माला पूरे होने की। वो खूंखार ट्रेनर है, इस कारण से आपको दिक्कत हो रही है, नाम नहीं बताया जाता पब्लिक में, लेकिन उसकी वजह से दिक्कत हो रही, नहीं तो किसी की चिंता नहीं, माला तो हो जाएगी, क्या दिक्कत है। ठीक है, गलत आदमी के आदमी संग नहीं, संगति नहीं करनी चाहिए, अब क्या करा जाए। तो इसलिए निरुत्साह होने की जरूरत नहीं है। क्या आप मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आप समझ गए, जो रोज कार्य करते हो उसका संस्कार बहुत गंभीरता से आपके सूक्ष्म शरीर में पड़ता है और फिर आपको प्रेरित करेगा। और ये भगवान गीता में बोलते हैं, पूर्व अभ्यास से न तेनेव ह्रियते ही वशोपि सह। जैसे मानो असहाय हो व्यक्ति, वैसे जबरदस्ती वह भक्ति की तरफ आकर्षित हो जाएगा। Is it not encouraging? उसको नहीं पता कि वो क्यों आकर्षित हो रहा है, वो होता ही चला जाएगा, होता ही चला जाएगा। You will start from where we finish off. तो ये बात बता रहे हैं कि इस जगत में भी सम-, ये तो भक्ति के बारे में बोल रहा हूँ, भक्ति ना भी कोई करे, जो पिछले जन्म के संस्कार, उसके खाने पीने के जो भी संस्कार है, वो फिर प्रकट होते चले जाते हैं। अच्छा, एक और एक इंटरेस्टिंग बात है कि भाई पिछले जन्म में स्त्री संग आदि किया है तो बच्चे में तो हम नहीं देख रहे हैं, बच्चे में तो कोई हम काम भावना नहीं देखते, बच्चे कितने इनोसेंट होते हैं ना। जब उनकी इंद्रियां विकसित होंगी तो वो संस्कार फिर विकसित हो जाएंगे। और ये देख रहे हैं कि बच्चे भी काम से मुक्त नहीं होते हैं। Give me an example, mic पे बोलिए।
बच्चों से अगर खिलौना छीन लिया जाए तो चिल्लाने लगते रोने लगते हैं।
हाँ, और बच्चों में गुण क्या है, वह अपने इमोशंस को छुपा नहीं पाते हैं, हम लोग छुपा लेते हैं।
यस।
ये मनुष्यों में बहुत गुण होता है, लेकिन बड़ों लोगों में, लेकिन बच्चे लोग नहीं छुपाते, तुरंत गुस्सा हो जाएंगे, यहां तक अपनी माँ, माँ को ही पीटने लग जाता है। देखा है आपने? तो आप ये नहीं कह सकते कि बच्चों में अविद्या नहीं है या काम इत्यादि नहीं। तो स-, ये सूक्ष्म शरीर में भरा रहता है, वो जन्म जन्मांतर आगे चलता रहता है। इसलिए धीर अर्थात बुद्धिमान व्यक्ति इस देह की नाश और उत्पत्ति से मोहित नहीं होता, अर्थात वह ये नहीं मानता है कि आत्मा की ही जन्म या मृत्यु होती है। लिंक से लिंक कीजिए। लिंक क्या था? भगवान का तो समझ में आ रहा है कि भाई आविर्भाव तिरोभाव होता है, उनका जन्म मृत्यु नहीं होता, लेकिन आत्मा के तो शरीर हम देख रहे हैं परिवर्तन होते हुए, तो कहते हैं ना, जो बुद्धिमान व्यक्ति है वह भी समझता है कि आत्मा का परिवर्तन नहीं होता, यद्यपि वह देह के परिवर्तन को देखता है। तो मैं समझ रहा हूँ श्रीधर स्वामी की टीका समझ में आ गई। मोह का मतलब समझ रहे हैं, जैसी वस्तुएं हैं उनको यथावत ना देखने का, उनको यथावत देखने का असामर्थ्य, उसको मोह कहते हैं। जय, समझ पाए ना बात? तो ये चीज़ है। अब ये कितने आश्चर्य की बात है कि इस घटना को, इस घटनाक्रम कहें, देहांतर को हम सब लोग देख रहे हैं, जो गीता पढ़ता हो या गीता ना पढ़ता हो, लेकिन जो गीता नहीं पढ़ता है वो कभी जिंदगी में नहीं सोच पाएगा कि वो आत्मा है। ये फायदा है भगवद गीता पढ़ने का। कोई अभक्त भी इस बात को नहीं काट सकता है कि देह का परिवर्तन हो रहा है, काट सकता है, तो दिखाई पड़ रहा है ना। इसीलिए जब किसी को प्रचार करें तो ती-, सीधे मत बोलिए Krishna is supreme personality of Godhead, ये नहीं समझाइए उसको, पहले ही समझाइए कि वो आत्मा है। जब वो इधर बात समझेगा, पकड़ेगा, तब जाके बात समझ में आएगी भगवान कौन है और आगे की बात होगी। इस बात को तो स्वीकार किया जा सकता है ना। कई बार लोग कहते हैं गीता पे श्रद्धा रखें, श्रद्धा क्यों रखें? अब बताइए क्या गलत है इसमें, क्या गलत देख रहे हैं इसमें? ठीक है, तो उम्मीद है कि समझ में आ रहा होगा। So now will go forward. कुछ डाउट्स है, कुछ पूछना है? हम्म। ये आत्मा अब जगने लग गई है। <laughs> ठीक है, बोलिए।
प्रभु जी इधर बोला था देह के निबंधन के कारण जो है अ, ये कौमार आदि जो अवस्था होती है वो होती है।
हम्म, हाँ जी, ठीक है,
और इधर बोला गया है सूक्ष्म देह के निबंधन के कारण दूसरे स्थूल देह की प्राप्ति होती मतलब उसमें हम अपनी पहचान उससे करते हैं इसलिए।
देह की प्राप्ति होती है। यस, एक्चुअली मूल बंधन तो सूक्ष्म देह का ही है। सूक्ष्म देह की वजह से स्थूल देह की प्राप्ति हो रही है और उस स्थूल देह में हम रह रहे हैं। इस पे भी एक जगह शास्त्र में बोला गया है कि इस शरीर में नौ छिद्र हैं, फिर भी प्राण यानी हवा बाहर नहीं जा रही। <laughs> इंटरेस्टिंग। प्राण हवा है ना, प्राण बाहर नहीं जा रहा है ना। तो क्यों नहीं जा रहा है? क्योंकि हमारा सूक्ष्म देह में आसक्ति और सूक्ष्म देह से संग प्राण लिंक्ड है और इसमें घूमता रहता है, हम भोगना चाहते हैं। भाई यहाँ हम क्यों बैठे हैं? दरवाजा तो खुला हुआ है, क्योंकि हम यहाँ बैठना चाहते हैं। सीधी बात है। ठीक है, मैं फिर से आप लोगों का ध्यान आकृष्ट करूंगा धीर शब्द पे। देखिए, बुद्धिमान का अर्थ ये नहीं कि उसके बीटेक में कितने नंबर आते हैं या किसने पीएचडी करी है कि नहीं। पीएचडी किए वाले लोग भी यही मानते हैं कि वो देह हैं। Is that okay? तो जो व्यक्ति शास्त्र से बुद्धि को स्वीकार किया वह इस बात को समझ पाएगा। It requires very heavy training to get this understanding. Prabhupada ji एक जगह कहते हैं, प्रभुपाद जी का वीडियो है मैं समझ रहा हूँ, जिसमें ये बता रहे हैं कि, कि यही चीज़ समझा रहे हैं प्रभुपाद जी, क्या कठिनाई है स्वीकार करने में कि हम आत्मा हैं।
देखिए, इसका एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है जो Sripad Ramanujacharya जी हम बताएँगे। सुनिए इस बात को, प्लीज़ सुन लीजिए। आवाज़ आ रही है जूम के ऊपर? हाँ आ रही है शायद, आ रही। कि ये समझते हुए कि मैं आत्मा हूँ, या कोई संदेह है? और ये तो प्रैक्टिकल, मैं बार बार इस बात को बोल रहा हूँ। Are you all not conscious? Maybe Zoom devotees are not conscious. आप लोग खाली हल्का सा अपने सर को नॉट करना अगर आप स्वीकार करते हो। यहाँ पे फिल्म चल रही है, से यस और नो? नहीं, ठीक है। यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट चल रहा है वॉशिंग पाउडर का, नहीं। भगवत गीता पे प्रवचन हो रहा है, इसमें भी कुछ लोग तो गर्दन ही नहीं हिला रहे। यू आर कॉन्शियस. हाँ, are we conscious that we are conscious? अब ये बात सेकंड लेवल की होगी। क्या हमें हम सचेत हैं कि हम सचेत हैं? इसको समझने का बड़ा आसान तरीका है, किसी को कुछ नहीं करना, अपने ही एक हाथ से दूसरे हाथ को टच कीजिए और अब देखिए कि कुछ अनुभव हो रहा है कि नहीं। Are you experiencing? अच्छा, या अपने आसपास की किसी जड़, जड़ वस्तु को स्पर्श कीजिए, जमीन को स्पर्श करिए, कुछ करिए, तो आप यह स्पर्श कर रहे हैं कि जमीन को स्पर्श आप कर रहे हो, लेकिन जमीन को कुछ नहीं लग रहा है, बॉडी कर रही है। तो जब आत्मा चली जाएगी तब भी बॉडी करेगी। मैंने उदाहरण दिया था ना आप लोगों को, मैं अपने पिताजी का दाह संस्कार कर रहा था, वो कुछ नहीं बोल रहे थे कि अब हमको लकड़ी पे, तुमको बेटा बचपन से इतना पाला, तुम अब हमको अग्नि में फूंक रहे हो या कुछ भी नहीं। हर लड़का करता है, पिताजी कंप्लेन करते हैं, और वह अग्नि मेरी तरफ हल्की सी लग गई और मेरे हाथ में, दाएँ हाथ में हल्का सा लगा, तो मैं तुरंत उसको पीछे खींच लिया, हाथ जल गया। शरीर के द्वारा आत्मा अनुभव कर रही है, अनुभव करने वाला आत्मा है, अनुभव करने वाला शरीर नहीं है। शरीर माध्यम जरूर है, लेकिन मैं अनुभव कर रहा हूं। क्या अभी भी हम नहीं स्वीकार करेंगे कि महात्मा है? अब क्या कर सकते हैं, नहीं स्वीकार करना तो मत करो। <laughs> लेकिन यह समझते हुए कि मैं आत्मा हूँ और मैं यहाँ फंसा हुआ हूँ इस देह के और बंधन में और सूक्ष्म और स्थूल देह के बंधन में, मुझे कुछ करना है कि ये बंधन एटलीस्ट ढीला हो जाए और बढ़े नहीं। यह बंधन और बढ़े नहीं, यह ढीला पड़ जाए, इतना तो दिमाग में हमारे घुसना चाहिए ना। ये बात है, हम किसी एक व्यक्ति के लिए नहीं बोल रहे हैं, हम सभी के लिए इस बात को बोल रहे हैं। और अद्भुत बात यह है कि जो देह में आसक्ति बढ़ाने वाले कार्य हैं उनको तो हम खूब कर्तव्य मानते हैं, क्या करें प्रभु जी ये तो करना ही है, क्या करें प्रभु जी वो तो करना ही है। लेकिन जो हमारे आत्मा के साक्षात्कार करने वाले कर्तव्य उसको हम कहते हैं ठीक है, अब जिस दिन हमने ज्योतिष से डेट्स निकलवा ली हैं, कौन सी कौन सी ऑस्पिशियस डेट्स हैं, उस उस दिन आकर के हम भजन कर लेंगे।
अब यही बात Sripad Ramanujacharya समझाएँगे। इनका जो टीका का लास्ट पार्ट है उस पर हम फोकस करेंगे, बाकी बात कॉमन है। एक शरीर में वर्तमान जीवात्मा, वर्तमान मतलब हाँ जिसमें है, एक शरीर में वर्तमान जीवात्मा जब कुमार अवस्था को छोड़कर यौवन आदि अवस्थाओं को प्राप्त होता है, तब आत्मा जैसे पहले था वैसा ही स्थिर है। इस बुद्धि के कारण जैसे बुद्धिमान पुरुष यह शोक नहीं करता कि आत्मा नष्ट हो गया है, वैसे ही एक शरीर से दूसरे शरीर की प्राप्ति में भी आत्मा ज्यों का त्यों ही स्थिर है, ऐसा जानने वाला पुरुष शोक नहीं करता है। तो स्पष्ट है? भाई हम कई बार बोल चुके हैं, आज आप ये कपड़ा पहने हैं, कल कुछ और कपड़ा पहनेंगे, तो आप नहीं परिवर्तित हो रहे हो, कपड़े का परिवर्तन हो रहा है। अतएव आत्मा नित्य है, इसलिए ये शोक के विषय नहीं है। ठीक है, अब देखिए क्या कह रहे हैं। जीवात्मा जो कि नित्य होते हुए भी अनादि कर्मों के अधीन होने के कारण उन उन कर्मों के अनुसार शरीरों से संबंधित है, उनका इतना ही कर्तव्य है कि वे बंधन की निवृत्ति के लिए उन्हीं शरीरों के द्वारा स्ववर्णोचित शास्त्रीय युद्धादि कर्म फलाभिसंधि रहित होकर करते रहें और इंद्रिय एवं विषयों के संयोग जो शीतोष्ण आदि जनित सुख दुख देने वाले हैं, उनका, उनको अनिवार्य मानकर जब तक शास्त्रीय कर्म की समाप्ति हो तब तक सहन करते रहें। यही उपर्युक्त अभिप्राय अगले श्लोक में कहते हैं। मात्र स्पर्शास्तु कौन्तेय। पूरे एक बार में समझ में आया कि समझाना है? समझ में आ गया, फिर भी समझाऊँगा, मुझे विश्वास नहीं कि समझ में आया। जीवात्मा नित्य है तो कहो आराम से बर्गर खाएँगे, इसमें क्या दिक्कत है? डोमिनोज का <laughs> क्या चिंता करना है? नहीं, जीवात्मा नित्य है लेकिन अपने अनादि कर्म, अनादि मतलब जिसकी शुरुआत कभी नहीं हुई, इसकी शुरुआत को आप कभी ट्रैक नहीं कर सकते हो। अनादि, अनादि डज नॉट मीन इमेमोरियल, जिसकी आपको याद नहीं है। भाई बहुत सारी बातें याद नहीं रहती, इसका मतलब ये नहीं कि उनकी शुरुआत नहीं है। हाँ, अनादि का मतलब अनादि, तो वही गेम समाप्त हो गया कि कब आए जगत में, क्या हुआ। नहीं, रामानुजाचार्य जी के पास हम आपको भेज देंगे अगर आपने प्रश्न किया कि हम जगत में कब आए, उनसे जाके पूछो उन्होंने क्यों नहीं बताया कब आए। तो ये स्पष्ट बता रहे हैं अनादि। अनादि का मतलब क्या समझ, इसका बड़ा अच्छा शब्द है। भाई मन में भोग की इच्छा आई तो हमने भोग के कार्य किए, वो भोग के कार्य जो है मन में फिर भोग की वासना को जागृत की। तो ये बताइए कि मन में वासना आई कब, वासना पहले हुई कि कर्म पहले हुए? वही मुंडी, क्या कहते हैं, मुर्गी पहले आए कि अंडा पहले आया, ऐसा करके। तो यहाँ ये बोल रहे हैं स्पष्ट कि अनादिकाल से भोग वासना से वासित, जैसे बोतल में आप कुछ शराब या और कुछ भी वस्तु डाल देते हैं, मट्ठा समझ लीजिए, तो मट्ठा पड़ा हुआ मट्ठा हट जाए तो भी मट्ठे की खुशबू आती है उसमें, तो उसे कहते हैं वासित होना। ये ओके?
हाँ, हींग का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, तो आप समझ गए ना। वासे तो महक आती है मन में कभी कभी आपको भोग की इच्छाओं की। अब मैं क्या बताऊं, प्योर डिवोटीज को ही प्रीचिंग कर रहा हूं मैं, <laughs> ये महक भी नहीं रहती होगी हृदय में कि नहीं। अभी बोला था अरहर दाल, सबने हाथ खड़े कर दिए थे। <laughs> तो ठीक है, तो भोग की इच्छा रहती है, कब से है भाई बताइए? ये हो सकता है कि वो आपकी बिल्कुल अरहर दाल चावल खाने की इच्छा नहीं और आप पूरा पैकिंग करके बनाकर खाएंगे, यानी इच्छा है तो उसके अनुरूप आप कार्य भी करोगे। हम सब लोग करते ही हैं, कोई बड़ी आश्चर्य की बात नहीं। तो अब क्या कह रहे हैं कि भाई करना क्या है इसे, ये इन्फॉर्मेशन मिल गई तो करना क्या है? तो कहते हैं व्यक्ति को आत्मा की अनुभूति करने के लिए जो वर्णाश्रम आदि में जो कर्म बताए गए हैं, क्षत्रिय को युद्ध करना चाहिए, ब्राह्मण को ये करना चाहिए, वैश्य को ये करना चाहिए, लेकिन शास्त्र के अनुसार वो डिजाइन ही ऐसी करे गया है, लेकिन उसको करे किस तरह से, जरा देखिए, किसके लिए? बंधन की निवृत्ति के लिए। और उससे पहले देखिए उनका इतना ही कर्तव्य है। इज इट ऑल ओके? क्या ऑडियो सुनाई पड़ रहा है मेरा? क्या ये टेक्स्ट का वीडियो दिखाई पड़ रहा है? साइड में जो टेक्स्ट है वह भी दिख रहा है ना? उनका इतना ही कर्तव्य है, ही, दैट मीन्स और इसके अलावा कोई कर्तव्य नहीं है। और जो कर्तव्य अगर हैं भी तो वह इसके, इसको डोवटेल करने के लिए हो। डोवटेल से मतलब उसके पीछे होने चाहिए। खाना खाना हमारा कर्तव्य क्यों? ताकि शरीर को चला सके, ताकि शरीर के द्वारा आत्म साक्षात्कार के लिए प्रयास कर सके। ट्रांजिशन इज फ्रॉम भी टू ही। हाँ यार भाई, भजन भी करना चाहिए, हमने मना किया, दस मिनट अगरबत्ती घुमा लो भगवान के सामने। <laughs> तो भी से ही, और मान लिया जाए कि भाई अब जवानी में नहीं कर पाए, जवानी में मान लो भी में टक गए थे, तो अब पचास के बाद तो केवल ही होना चाहिए। जरा ओके, ये शरीर इट्स वेरी सीरियस थिंग, नहीं करेंगे तो ये शरीर तो छूट रहा है और अंततोगत्वा छोड़ दी, छुड़ा लिया जाएगा। कौन बोला था किसकी मृत्यु हो गई आज? कौन बता रहा था? आ, आ, हाँ, ये बता रहे थे कोई साठ साल के कोई व्यक्ति रहेगा तो मर गए, बड़े धनवान थे कुछ, तो धन नहीं बचा पाया, मृत्यु हो गई। ऐसे ही बहुत सारे लोग एग्जाम्पल होते हैं, कोई साठ साल तो बहुत जी लिए, लेकिन बीस साल में भी लोग मर जाते हैं। और फिर एक नया चैप्टर शुरू करना पड़ेगा। दिस इज वेरी अनकंफर्टेबल. अरे कृष्ण लादनी माता जी, आपको भी आप लोग रूम अब घर शिफ्ट किए, बहुत बहुत कंफर्टेबल लगा, सारा सोफा वोफा लेकर के फिर दूसरे घर में चले जाओ। मैं समझता हूँ जो लोग यहाँ रह रहे होंगे, like just to change home is a big endeavour, unless you're a brahmachari, like दो चार बैग उठाया और उसके बाद <laughs> उधर चल दिए, तो वो सौभाग्य सबको ना प्राप्त होता है, वॉशिंग मशीन और फ्रिज और ये सब कुछ।
वेरी अनकंफर्टेबल। और ये भी समझ लीजिए कि हम इस शरीर में आ सकते हैं, फिर छोड़ करके फिर दूसरा शरीर, फिर दूसरा, इस समान शब्द में कहें फजीयत। तो अगर हम समझ लें कि हम इस भौतिक जगत में फजीहत समझते हैं, फजीहत को फजीहत समझ गए, समझ फजीहत में हैं, तो इतना ही कर्तव्य है कि इस फजीहत को रोकने के लिए बार बार जो शरीर का परंपरा चल रही है, एक के बाद एक शरीर मिल रहा है, वो भी कुछ क्षणों के लिए। शायद मेरी बातें आप समझ पा रहे हैं। फिफ्टी पचास साठ साल का जो जीवन है वो क्षण ही है कुछ बस, और उसका फिर चेंज करो, फिर चेंज करो, तो इससे निवृत्ति का उपाय करना चाहिए, ये कर्तव्य है। Is it all okay? और वह निवृत्ति का उपाय क्या बता रहे हैं कि वर्णाश्रम को के जो नियम आदि हैं उनको कैसे का पालन करे, फलाभिसंधि रहित होकर, भौतिक भोग के इच्छा से रहित होकर के। अगर कोई व्यक्ति वर्णाश्रम के नियमों का ठीक से पालन कर रहा है तो उसको स्वर्ग आदि भी प्राप्त हो सकता है। लेकिन स्वर्ग आदि प्राप्त होने का मतलब क्या, क्या वह स्थूल और सूक्ष्म देह के बंधन से मुक्त हो जाएगा? उत्तर है नहीं होगा। तो ये नहीं कि कुछ फल नहीं चाहिए, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये आगे भी बात आ जाएंगी। फलाभिसंधि रहित होने का अर्थ है कि मैं भौतिक भोग नहीं चाहता हूं, अर्थ यह नहीं कि मैं आत्म साक्षात्कार भी नहीं चाहता हूं, क्योंकि बिना प्रयोजन के कोई कार्य नहीं किया जाता है। इसीलिए भगवान बोलेंगे मां संगस्थ अकर्मणि, तुम अपने कर्मों को ना करने के प्रति भी आसक्त ना हो, क्योंकि तुम कह रहे हो युद्ध छोड़ दूंगा, लेकिन युद्ध ना करने के प्रति तुम आसक्त हो थे। समझ पा रहे हैं बात? अर्जुन युद्ध नहीं करना चाह रहे थे तो वो नहीं करने के प्रति आसक्त थे। ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग एंगल है। तो वो नहीं समझ पा रहे हैं कि युद्ध को अगर भोग की इच्छा से रहित होकर किया जाएगा तो वह उनको आत्म साक्षात्कार प्रदान करने वाला होगा। जैसे मैं एक भगवद गीता बोलूं, अब मैं कहूं गीता पढ़ करके बोल करके मैं स्वर्ग में कुछ बनना चाहता हूं, तो एक बात हो सकती है। लेकिन अगर हम सोचें कि हम भक्ति में प्रगति करें, आत्म साक्षात्कार के लिए भगवद गीता पढ़ें, तो वो रिजल्ट भी मिलेगा। तो बिना प्रयोजन के कोई नहीं हो रहा कि आप सोच रहे हैं बिना प्रयोजन के मैं कार्य कर रहा हूं यहाँ पे। Is it okay? इसे कहते हैं विवेक। ये शरीर हमें कष्ट दे रहा है तो इस शरीर का उपयोग हमको आत्म साक्षात्कार के लिए ही करना है। आजकल देखिए कठिनाई ये हो गई है कि लोगों की जो जीवन शैली है या कह सकते हैं वो जो धन उपार्जन की तरीका है, वह उनका सारा समय ले लेता है और उनकी शक्ति भी, जीवनी शक्ति भी खींच लेता है। जो लोग इस प्रकार से कार्य कर रहे होंगे वो इसको अनुभव कर रहे होंगे। मैं नहीं समझ रहा हूँ कि कोई यहाँ पे चार पाँच घंटे काम करके अपनी जीवा को उपार्जन कर पा रहा है, बहुत रेयर कोई ऐसा व्यक्ति होगा। हाँ, आप तो, आपको तो भगवान ने व्यवस्था दे रखी है, दोनों हाथ से बरसा रहे हैं आपके ऊपर, <laughs> कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सबका अनुभव है इस प्रकार से नौकरी आदि करने का कि भाई आप आठ नौ घंटे काम करते हैं, वो पूरी आपकी जीवनी शक्ति को खींच लेता है, या बिजनेस या जो कुछ भी करना है।
हम्म, तो ये सब चीज़ें रहता है। तो फिर व्यक्ति कहाँ सोचेगा? और जब वह इस प्रकार के नियमों का पालन कर रहा है तो उसे सुख और दुख का अनुभव होगा। अब इसको आप सीधे मैप करते जाइए भक्ति में भी। भक्त समझ पा रहे हैं, भक्ति भी इसलिए ना करे कि उसे भोग प्राप्ति हो। कल भी ये सुन रहे थे सुखदेव गोस्वामी से, भागवत में भक्ति केवल करे भगवान को प्रसन्न करने के लिए, भक्ति में प्रगति करने के लिए, और उसमें जो सुख दुख आएँगे ही उसको सहन करना सीखे, क्योंकि इसका आत्मा से कोई संबंध नहीं। बहुत सारी बातें लिंक्ड हैं। यही अर्थ है मोहित न होने का। अरे हमको बहुत आज दर्द हो रहा है देह में, तो अब हम सुबह कैसे उठेंगे जप करने के लिए? इतनी तो मैं चाहूँगा कि सभी लोग ट्रेनिंग स्वीकार कर लें कि पहली चीज़ आपने ये प्लानिंग करनी कि कल मेरा अटैक कैसा रहेगा। अटैक मतलब मुझे जप करना है, मैं कैसे करूँ, मैं आत्मा हूँ, इतना बात याद रखिए, मुझे कल जप करना, ये जप मेरी अविद्या को नाश करने का सबसे बढ़िया साधन है। मेक सेंस टू यू? केवल अविद्या नाश के लिए नहीं कर रहे, लेकिन ये बहुत बढ़िया साधन है। तो हर दिन अपने शरीर को, देह को देख लीजिए, अपना मतलब देह अभिमानी जीव समझ ले कि ये देह की स्थिति क्या है। तो आज अगर पूरा स्वस्थ है तो चलो पूरा मॉर्निंग प्रणाम कर लो, लेकिन अगर कुछ ऊपर नीचे है तो भाई जप को नहीं हिलने दीजिए बिल्कुल भी। Every day we are getting relieved of lots of कचरा, बहुत सारे कचरा हमारे चित्त से जा रहा है। मैं समझाते समझाते शायद मर तो सकता नहीं हूँ, लेकिन ये देह छूट जाएगा, लेकिन ये बात की ट्रेनिंग देना बड़ा कठिन है। मुझे पता है कि लोग नहीं सुनने के बाद भी सुनो नपी न सुन, क्या बोला जाएगा, सुनने के बाद भी नहीं सुन रहे हैं इस बात। हाँ, ओके, तो ये बात यहाँ पे समाप्त हुई और उसका लिंक अगले श्लोक से है कि सब सहन करे और व्यक्ति भगवान की भक्ति में प्रवृत्त रहे। अब मेरी आत्माओं, आप लोग थक गए हो, आप लोग के सूक्ष्म और स्थूल देह लग रहा है, थके थकान लग रही है, लेकिन देखिए सारार्थ वर्षिनी की वर्षा तो करनी ही पड़ेगी, उसके बिना तो आप लोग को सूखा सूखा लगेगा और प्रसाद तो किसी को पाना नहीं, तो संडे फीस्ट को हम आगे बढ़ाते हैं। सारार्थ वर्षिनी, यदि प्रश्न हो कि आत्मा के संबंध से देह भी प्रीति का पात्र होगा, आपने कहा था ना देह की, देह से प्रीति नहीं कर रहे हैं, प्रीति तो आत्मा से हो रही है, तो कहते नहीं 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 आत्मा के संबंध से हम देह को भी प्रेम कर रहे हैं कि नहीं? ये कुछ लोगों का ऑब्जेक्शन था कि भाई ये नहीं तो प्रीति तो हम देह से भी कर सकते हैं। तो कह रहे हैं देह के संबंध से पुत्र, भाई इत्यादि एवं उनके संबंध से पौत्र आदि भी प्रीति के पात्र होंगे। समझ में आया? एक्सटेंशन बोर्ड, <laughs> पहले अपनी प्रीति किससे हो रही है? देह से हो रही है, क्योंकि देह आत्मा को अच्छा लग रहा है, क्यों? भोग दे रहा है। अब देह से संबंधित बेटा अच्छा लग रहा है, और अब बेटे का तो पोता, ओहो कितना क्यूट है, <laughs> how can we forget him. हमारा नाती तो मतलब नाती के यश का वर्णन तो नानी करती ही रहती, वो छींके का भी तो वो देखो ऐसे छींका, ऐसा गिरा, ऐसा हुआ। हम तो ऑब्जर्व कर रहे हैं, एक्सटेंशन बोर्ड समझ रहे हैं, करंट वहाँ है, उसके बाद करंट <laughs> वहाँ तक पहुँच रहा है। और हाँ अच्छा है, और करंट एक्सटेंशन बोर्ड में पाँच छः सॉकेट है, उस सभी से करंट प्रवाहित हो रहा है।
ये सब हम लोग आपसे मन से बोल रहे हैं या आपको लग रहा है कि दिखता है? अपना भी है, फिर बच्चे में आ सकती है, उसके बाद बच्चे के बच्चों में आ सकती है, अगर ज़िंदा रह गए तो बच्चे के बच्चे के बच्चे में भी आ सकती रहेगी। ये रहता है। एक संन्यासी है इस्कॉन के, हमने पता नहीं कौन है, लेकिन बता रहे थे कि वो उनतीस भाई बहन हैं, ट्वेंटी नाइन <laughs> डबल, मतलब आपस में ही क्रिकेट टीम क्रिकेट खेलने से कहना चाहिए, फिर भी कुछ लोग बचेंगे बैकअप के लिए। <laughs> ठीक है, तो उन्होंने, उनकी माँ को बहुत दुख था, क्यों इसने शादी नहीं करी, उनतीस लोगों में से एक एक बच्चे ने शादी नहीं करी, तो उनको बड़ा दुख था कि वंश का कुलक्षय दोष लग जाएगा ना, क्या लगेगा। ठीक है, हाँ सर है वो बेटा, जब बच्चे होंगे आप लोगों के तब समझ में आएगा आपको कितनी आसक्ति होती है। एक बता रहे हैं, हम नाम नहीं रख रहे, बहुत अच्छे इस्कॉन के स्कॉलर प्रभु हैं, वो खुद ही बता रहे थे कि वो थे अमेरिका में, उनकी पत्नी थी ऑस्ट्रेलिया में, और बच्चा वहाँ पे जन्म लिया ऑस्ट्रेलिया में, और वहाँ उसकी किलकारी बोलते हैं क्या क्या करके सुनाया, तो तुरंत उनके हृदय में कुछ वात्सल्य जो भी सागर वो मरने लगे। जबकि आप देखो कि हो, ये भी काफ़ी संभावना है कि पिछले जन्म का शत्रु ही पुत्र बन गया हो। आपने जगत में देखा भी होगा कि बहुत से लोगों का अपने पापा से बिल्कुल नहीं बनती है, बात भी नहीं करते। अब कौन किसका शत्रु है वो तो अलग बात जाना जाए, <laughs> लेकिन ये भी तो है कि अब बताओ जिस शत्रु को आप देखना भी नहीं चाहते, यहाँ उसको ले बेटा सेरेलैक खा, <laughs> इज it not, तो बड़ा जल्दी से बड़ा हो और उसके बाद अच्छा <laughs> और भाई खून पीता है। देखा आपने कभी कभी बड़े लड़के बड़े हो जाते हैं, माता पिता को पीटते हैं, मारते हैं, देखा गया है आजकल कलयुग में तो बहुत देखा गया है। लेकिन फिर भी वो प्रीति के पात्र होंगे। कह रहे हैं कि देह प्रिय लगेगा और देह से संबंधित पुत्र और पुत्र से संबंधित पौत्र आदि भी प्रीति के पात्र होंगे। अतएव उन लोगों की मृत्यु होने पर शोक होगा ही। आप कैसे कह रहे हो कि शोक नहीं होगा? <laughs> ये कितना सुंदर लिंक है। तो इसके उत्तर में कहते हैं देहिना इत्यादि। ये लिंक समझ में आया? यद्यपि आत्मा का नाश नहीं होता, आप सही बोल रहे हो, लेकिन आत्मा के संबंध में देह है और देह से तो प्रीति होती है, और देह से प्रीति होगी तो देह से संबंधित लोगों में भी प्रीति होगी, तो उनके लिए शोक तो उचित है ना। कितना इंटरेस्टिंग पॉइंट है ना कि यदि देह से प्रीति होगी तब देह के लोगों से प्रीति होगी। सी, जब देह से ही प्रीति समाप्त हो जाएगी तो देह से संबंधी लोगों से प्रीति कैसे समाप्त नहीं होगी? अच्छा, अब आप लोगों से मैं एक प्रैक्टिकल पूछ रहा हूँ। आप लोगों की चलिए माँ माता से तो और पिता से तो चलिए प्रेम होता ही है, लेकिन जो बुआ चाची आदि हैं उनसे कुछ प्रेम घम हुआ है या सेम है? सेम है। मैं समझता हूँ, अगर वो, मैं बोल रहा हूँ उस दृष्टि से कि अगर वो भौतिकतावादी हैं, Is it not? मैं समझता हूँ आप लोग को बोल रहा हूँ तो आप लोग शायद नाम याद आ रहा होगा अपना या चेहरा याद आ रहा होगा, नहीं तो अब याद भी नहीं आता है। देख रहे हैं भक्ति के प्रभाव, और वह भी ऐसा बोलते हो शायद कि तुम तो बात भी नहीं करते। मेरे ख्याल से अब आप लोग यह बोलने के लिए भी बात नहीं होती होगी ना कि तुम बात नहीं करते। <laughs> और या फिर बोलते हैं कि तुम तो 24 घंटे कृष्ण के बारे में बोलते हो। वो एक प्रकार का आशीर्वाद दे रहे हैं, हम लोग बोलना चाहते हैं लेकिन बोल नहीं पा रहे हैं, 24 घंटे तो नहीं बोल पा रहे हैं। बट मैं समझ रहा हूँ कि आ, कुछ आसक्तियाँ आपकी सहज रूप से कम हुई होंगी, है ना? कोई बुला रहा है अपनी बुआ जी को घर, बुआ जी आइए थोड़ा हम लोग प्रजल्प कर लें, गीता बहुत सुन लिया है। I would say all of you might be just avoiding them. हाँ, अगर आप घर में आ भी जाएं ना, बुआ जी गीता के बारे में क्या बात चाह रहे हैं, हमारी बुआ फूफा आए तो हम तुरंत को प्रीचिंग शुरू कर दिए, इंसान जानवर में क्या अंतर है, काफ़ी देर सुने उसको, काफ़ी देर सुने उस बात को। अब लोग कहेंगे कि इसका मतलब आप लोग सब भक्त तो निष्ठुर हो जाते हो। नहीं, नित्यम विष्णु जनप्रिया, नित्यम विष्णु जनप्रिया। We are loving each other but based on relationship with Krishna. भगवान से संबंध देख करके हम लोग प्रेम कर ही रहे हैं, इज इट नॉट? बिना प्रेम के कोई व्यक्ति मुझे सहन करने वाला है, बाबा को देखने वाला है कोई <laughs> इतनी देर तक? If there is no love, but the point is, do you love Bhagavad Gita? Yes yes yes. Prabhu, do you love Bhagavad Gita? Yes yes yes. Let us discuss Bhagavad Gita. The love, the centre of love is Krishna. ये बात है। को कई बार लोग सोचते हैं जब हम ऐसे वैराग्य की बात करेंगे तो लोग सोचते हैं लोग सब सूखे हैं, सूखा वूखा कुछ नहीं है, लेकिन वो केंद्र कृष्ण है, ये समझना चाहिए। Make sense? भाई जैसे मैं यहाँ पे आता हूँ तो मुझे कुछ समझ में आता है, मुझे लगता है कि हाँ भाई वो भक्त सुनेंगे उनको भी अच्छा लगेगा। तो दुख देने के लिए तो नहीं आते हैं, ऐसा एटलीस्ट मैं चाहता नहीं हूँ। अगर किसी को दुख लग जाए तो अलग बात है, लेकिन हम दुख देना नहीं चाहते हैं, भगवान की बात बोलना चाहते हैं। इसको जरा चेंज कीजिएगा। वाओ, देह प्रिय लग रहा है तो देह से संबंधित पुत्र प्रिय लग रहा है, और पुत्र के पुत्र प्रिय लग रहे हैं, कृष्ण प्रिय लग रहे हैं, तो समझ में आया? तो कृष्ण के भक्त भी प्रिय लग रहे हैं। फिर चेंज कीजिए, उल्टा कीजिए, कृष्ण के भक्त प्रिय लग रहे हैं तो कृष्ण प्रिय लग रहे हैं। इज ऑल ओके? ठीक है। जिस प्रकार जीव को इस देह में कौमार प्राप्त होती है, कौमार के क्षय होने पर यौवन प्राप्त होता है तथा यौवन के क्षय पर होने पर बुढ़ापा प्राप्त होता ही है, इनकेस अगर आप भूल रहे हैं तो, उसी प्रकार देह के क्षय होने पर अन्य देह प्राप्त होता है। कम से कम भाई यौवन अवस्था तो मजे में जी लीजिए। <laughs> समझ में आया?
बुढ़ापे में तो अब दांत ही गिरने लग जाएँगे तो हौले को उतना हौले कितना चलेगा, हू नोज़, बड़ा मुश्किल होगा। लेकिन <laughs> है कि नहीं, जवानी में तो अगर कहा जाए युवावस्था में तो आनंद लीजिए भक्ति करने का कि भाई कीर्तन में नाच सकते हैं, मृदंग बजा सकते हैं। अब बुढ़ापे में क्या बजा पाएँगे, वो लग रहा है क्या कहते हैं, हड्डी में दर्द होना शुरू हो जाएगा या जप ही नहीं कर पाएँगे, क्या भरोसा। मेरे को तो अभी से इतने सारे रोग होना शुरू हो गए, लग रहा है भाई जल्दी जल्दी गीता भागवत कर लो, पता नहीं आगे तो हम कुछ सोच भी पाएँगे कि नहीं ठीक से। मेरे को नहीं, इस शरीर को। लोग इस बात को सोचते क्यों नहीं है, उल्टा सोचते हैं जवानी में भोग कर लेंगे, तेरा बुढ़ापा बहुत खराब बीतेगा। जो बहुत जवानी में भोग करता है ना, उसका बुढ़ापा बहुत खराब बीतता है। जो जवानी में खूब भजन कर लेता है, इंद्रिय संयम कर लेता है, तो खूब आराम से चलता है। मैं देख रहा था परम पूज्य लोकनाथ महाराज को कितनी स्पीड से चल रहे थे वो, आपने देखा, मैं तो आश्चर्यचकित हो गया था। हाँ, सेवेंटी फोर एज के हैं वो। वो राधा श्याम सुंदर के ऑल्टर से निकले और सांय से गुरु पूजा के बाद सांय से एकदम एकदम स्पीड लगता है, लग रहा है रियली स्पीड में चल रहे हो। हाँ, पता नहीं कैसे, और अभ्यास है महाराज का अद्भुत, बहुत तेज। और ये देखिए ना कि महाराज की बुद्धि भी कितना तेज चल रही है। सबसे बड़ी बात तो बुद्धि की है, नहीं तो वृद्धावस्था में सब डिस्टर्ब होना चालू हो जाता है। उत्साह देखिए। अतएव जिस प्रकार आत्मा से संबंध विशिष्ट प्रीत्यास्पद कौमारादि के संबंध के क्षय होने पर शोक नहीं किया जाता है, उसी प्रकार आत्मा के संबंध से जो देह प्रीति का पात्र बना है उसके लिए भी शोक करना उचित नहीं। ये समझ में आया? देखिए समझिए बात। एक आत्मा से संबंध होने, विशेष संबंध होने के कारण कौमार, युवा और जरावस्था प्राप्त होती, शोक करते हैं उसके लिए। आर्गुमेंट क्या था? देह प्रीति का विषय है और देह से संबंधित पुत्र और पात्र आदि भी विषय होंगे प्रीति के, तो उनके लिए शोक करना चाहिए। तो कह रहे हैं भाई देह से संबंधित तो है ना तुम्हारा कौमार, यौवन और जरा, उसके लिए शोक कर रहे हो। गॉट द आर्गुमेंट? जब देह से संबंधित तो कौमार, यौवन और जरा के लिए आप शोक नहीं करते, करता है कोई शोक? नहीं करता है। यहाँ पे कौमार अवस्था में तो कोई नहीं दिख रहा है मुझे, और रोता तो कोई भी नहीं है, कोई रो रहा है? बल्कि मैं तो अब मेरी युवावस्था और मैं तो ऑलमोस्ट मैं युवा ही हूँ, वैसे बहुत बुढ़ा नहीं हूँ। I will be offended if you call me old, लेकिन but is tending, is it not forty में tending, tending towards old age, maybe fifty. अभी तो उतना ओल्ड नहीं लग रहा है। <laughs> अभी, अभी तो नहीं, <laughs> ठीक है, लेकिन आप समझ गए कि अब वो एकदम लड़का भी नहीं है, है कि नहीं? तो वो क्या कहते हैं, खटखट खटखट होने चालू हो गई है। फोर्टी के बाद फिर फोर्टी फाइव के बाद तो फिर तो हो ही नहीं लग जाता है। तो हम खाली मैं क्या, हाँ, तो मैं कोई मैं मेरे को बिल्कुल शौक नहीं होता। आप लोगों को शौक होता है कि आप पंद्रह साल का वो युवा बच्चा, युवा जो भी कंटेक्स्ट में वो चला गया कहीं, इज इट नॉट? तो जब देह से संबंधित कौमार, यौवन और जरा के संबंध में व्यक्ति शोक नहीं करता, एक प्रश्न और करूँगा, क्या जो यहाँ पे थोड़े वृद्ध हैं उनको कुछ शोक हो रहा है क्या? आप वृद्ध हो क्या? हट। हाँ। कृपाच्युत प्रभु, do you feel like that? Mic पे बताइए, हो सकता है हम झूठ बोल रहे हो। आपको कुछ like on a daily basis कुछ लगता है क्या कि
नहीं।
कुछ नहीं लगता? केशव सखा प्रभु, अब वो तो बहुत यंग है, लेकिन फिर भी <laughs> आप कुछ लाइक डेली बेसिस पे ये अनुभव करते हैं कि शरीर में कुछ कष्ट है बुढ़ापे में, लेकिन ऐसे जवानी याद याद करते हैं, जाने कहाँ गए वो दिन, <laughs> something like that. Don't don't lament, नहीं क्या लेमेंटेशन करते हैं? जनरली स्पीकिंग नहीं करते ना, नहीं करते ना, वो एक अलग बात है, भक्ति के लिए इस्तेमाल नहीं किया वो यूज तो अलग चीज़ है, लेकिन वैसे आप देखो कि कोई अपनी जवानी के दिनों को भी इतना कोई याद नहीं कर रख रहा होता। आर्गुमेंट समझ में आ गया? तो उसी प्रकार से देह, उसी प्रकार आत्मा के संबंध से जो देह प्रीति का पात्र बना है उसके लिए भी शोक करना उचित नहीं है। इज इट ओके? और उसी प्रकार से देह के संबंधी पुत्र और पौत्र आदि के लिए भी शोक करने की जरूरत नहीं है। I am having a human experience, this is a very nice line, बड़ा अच्छा लग रहा है, एक भक्त ने अपने इसमें रखा हुआ था। I am a soul having a human experience. I am जैसे लाइक आप समझ रहे हैं, you are experiencing a class here for some time. यहाँ आप क्लास का अनुभव कर रहे हैं कुछ टाइम के लिए, फिर कुछ अन्य अनुभव करना शुरू कर देंगे, और जैसे यहाँ के अनुभव को आप बिल्कुल भूल जाएंगे, <laughs> और क्या करना है इसमें, उसी प्रकार से पिछले जन्म के अनुभव को हम भूल जाते हैं। बहुत अच्छा आर्ग्यूमेंट है ना, कभी सोच सकते हैं हम ये आर्ग्यूमेंट है ना, कितना कैसे सामान्य हिंदी में कहें दूर की कौड़ी लेकर के आचार आचार्य लोग आते हैं। भाई देह तो प्रीति का विषय है, आप मान भी लो, लेकिन उसी प्रीति के विषय के कौमार, यौवन और जरावस्था में तो आप शोक नहीं कर रहे हैं, तो फिर दूसरी इसके जो संबंध है उसमें शोक क्यों कर रहे हैं? शोक करना है तो दोनों के लिए शोक करना चाहिए ना, होता नहीं कर रहे हैं। सामान्य व्यक्ति भी नहीं करता तो धीर पुरुष का तो कहना ही क्या। सामान्य व्यक्ति भी कौमार, आचार और युवावस्था के लिए कोई शोक नहीं कर रहा है। वंडरफुल कमेंट्री। मैंने बताया था ना कि ये आपने जिंदगी में श्लोक इस प्रकार से शायद नहीं देखा होगा, और गीता भूषण आज आप लोग सामर्थ्य नहीं रहेगा, कल उसको देखेंगे, बस इसको पढ़ के हम रखेंगे। यदि यौवन के क्षय होने पर बुढ़ापा प्राप्त होने से शोक होता है, यौवन के क्षय होने से बुढ़ापा प्राप्त होने से शोक होता है, तो कौमार के क्षय होने पर जब यौवन प्राप्त होता है उससे हर्ष भी तो उत्पन्न होता है।
है कि नहीं? छुटपन में आप सोचते हो ना, जब बड़ा होऊँगा ना तो दिखाऊँगा आपको। <laughs> सोचा था ना, अभी अभी हमको रोक रहे हो ना, बड़े होंगे तो दिखाएँगे। तो आप बड़े होने की प्रतीक्षा करते हैं और खुश होते हैं। ये आर्गुमेंट समझ में आ रहा है? कोई कहे कि नहीं, बुढ़ापे में कभी कभी जब बहुत कष्ट होता है तो जवानी की बात याद आती है। तो यह भी तो होता है कि जब व्यक्ति को जवानी प्राप्त होती है तो खुश होता है। तो क्या शोक करना है? अतएव भीष्म द्रोणादि के जीर्ण शरीर के नाश होने पर नए देह को प्राप्त करने के उपलक्ष्य में तुमको हर्ष या आनंद होना चाहिए। ये समझ में आया? भाई तुम सोच रहे हो कि ये मारे जाएँगे, ये होगा, वो होगा, लेकिन इनको तो तो नवीन देह प्राप्त होगा, तो खुशी की बात है ना। यहाँ पे भी तो लगे जगह में अपने बुढ़े पिताजी का लीवर ट्रांसप्लांट करवा देते लोग। <laughs> तो जो पूरा शरीर ट्रांसप्लांट कर देंगे तो क्या दिक्कत है? <laughs> पैसा देता है बल्कि भाई ये जैसे मेरी माता जी के आँख का ऑपरेशन हुआ, कौन से होते हैं से मोतियाबिंद, तो वो खुश है। हम्म मुझे तो दूसरी आँख से पूरा दिखाई पड़ रहा है, दूसरी आँख को मतलब एक आँख का ऑपरेशन हो गया, कहते हैं ये तो मुझे बिल्कुल नया जैसा दिखाई पड़ रहा है। तो कह रहे हैं दूसरी आँख को भी उनको मतलब पाइपलाइन में है, दूसरा ऑपरेशन भी कराएँगे। तो ये तो खुशी की बात है ना, आँख से अच्छा दिख रहा है तो खुशी की बात है ना। ऐसा अगर हर अंग के संग हो सकता तो शायद हम वह भी करा लेते, है कि नहीं? दिमाग का जरूर करा देते <laughs> जिनके ऐसा कोई फैक्ट्री होती है कि दिमाग चेंज करो, चिप चेंज करो, सब भक्त बन जाएँ तो सबको पकड़ पकड़ के ऑपरेट कर देते। ऐसा नहीं हो सकता है, लेकिन ये इंटरेस्टिंग बात है। तो जो भीष्म आदि हैं, ये ऑपरेशन भगवान कह रहे हैं मैं भी कर रहा हूँ, ऑपरेशन कुरुक्षेत्र, <laughs> और इसमें सबको दिव्य देह प्राप्त होंगे। तो इसलिए आप क्यों शो कर रहे हैं? काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जैसे मेरी माता जी मोतियाबिंद के ऑपरेशन के लिए गई तो उनकी आंख के ऊपर चक्कू, या चक्कू तो नहीं कहना चाहिए, जो भी लेज़र चलाई जाएगी, जो कुछ भी है, ऐसे कहेंगे तो आदमी कांप जाएगा कि अरे मेरी माँ की आंख के ऊपर लेज़र चलाई जाएगी। लेकिन चला कौन रहा है उसका बड़ा प्रभाव है। वो डॉक्टर चला रहा है, वो आंखों में ज्योति प्रदान करेगा। इज इट ओके? और वो किया। तो भगवान ऑपरेशन कर रहे हैं, ऑपरेशन कुरुक्षेत्र, जिसमें हतागत स्वरूपम, वो जान रहे हैं कि जो जो व्यक्ति यहाँ मरेगा अब वो सब मेरे पास आ जाएंगे। तो वो चीज़ तो देखे तो फिर तो कहना ही क्या। इज इट ओके? ठीक है। लास्ट, अथवा तुम्हें ऐसा समझना चाहिए कि जिस प्रकार एक ही देह में कौमार आदि प्राप्त होता है, उसी प्रकार एक ही देह ही जीव को अनेक प्रकार के देह प्राप्त होते हैं। ये रेफरेंस फ्रेम वाली बात है। कह रहे हैं मान लीजिए कि एक देह है, देह एक है, उसको विभिन्न अवस्थाएं प्राप्त हो रही हैं, उसी प्रकार से देह ही एक है, उसको विभिन्न प्रकार के देह प्राप्त हो रहे हैं। विल स्टॉप here, इससे अधिक डाइजेस्ट भक्त लोग नहीं कर पाएंगे। मैं देख रहा हूँ कि खट्टी डकारें आना शुरू हो गई है। गीता भूषण तो पढ़ के आइएगा, वो तो आपको समझ में नहीं आएगा अगर आप उसे पढ़ेंगे नहीं। और प्रतिबिंब वाद, वाद इत्यादि जो बातें वहाँ पे होंगी वो प्रभुपाद जी के तात्पर्य में भी हैं। So wish you a good day. कुछ पूछा गया है यहाँ पे तो So how is it possible to not act on those impressions which have been present since infinite time? अनादिकाल से जो संस्कार बन गए हैं उन पे कार्य न करना कैसे संभव है? अब इसके उत्तर के लिए दो ऑप्शन हैं। या तो आप कल छुट्टी लीजिए और गीता भूषण सुनिए। अच्छा कल तो छुट्टी लीजिएगा, वाह वाह वेरी गुड, कल तो चापेंगे, कल पूरा गीता भूषण पढ़ाऊंगा, ठीक है, कोई भी आत्मा नहीं मरेगी, ठीक है। और उसको आप, मेरा तो मन कर रहा है आज शाम को भी वही चलाया जाए, आज शाम को गीता, एक शाम भगवत गीता के नाम गीता भूषण करते हैं, बहुत ज़बरदस्त है वो, बहुत ज़बरदस्त है। क्लास पहले की तरह लंबी ही होगी, कल की तरह पूरा गीता भूषण पढ़ा देते हैं, बहुत अच्छा है। पर एक बार आप लोग पढ़ लेना, उसको पढ़ाएंगे, बहुत सारी बातें उसमें हैं। तो ठीक है, उसका उत्तर के लिए कल आपको हम, अ, शाम को आज बताएंगे। लेकिन इतना समझ लीजिए सार में कि भक्तों के संग से, दो बात, भक्तों के संग से, शास्त्र के श्रवण से व्यक्ति अपने संस्कारों के विपरीत कार्य करने में समर्थ होता है। ध्यान दीजिएगा इस बात का, केवल शास्त्र पढ़ करके क्षमता नहीं प्राप्त होती है, भक्तों के संग से एक आशीर्वाद प्राप्त होता है, श्रद्धा प्राप्त होती है कि ना मैं संस्कार के अनुसार कार्य नहीं करूंगा, यद्यपि मेरे मन में इच्छा है ये मैं नहीं करूंगा, मैं करूंगा भगवान के जैसा मुझे बताया गया है भक्तों के संग से, और भक्तों के संग में वो कर पाएगा। जैसे आप रोज़ सुबह उठने का मन किसका करता है? नहीं करता है, लेकिन भक्तों के संग में सबको देखते हैं, अरे सब लोग कर रहे हैं, सब लोग कर रहे हैं, मेरा भी लाभ होगा, फिर उठ के आदमी कर लेता है। कि आप देख रहे हैं कितने ट्यूटोरियल बनाए जाते हैं कि सुबह कैसे उठा जाए, सुबह उठने के क्या फ़ायदे होते हैं, इत्यादि इत्यादि। अब उसको बिना देखे सुबह उठ रहे हो, is it not? आप लोग एक ट्यूटोरियल बना सकते हैं ब्रह्म ब्रह्म मुहूर्त में उठने का क्या लाभ होता है, लेकिन बहुत से लोग जिनको भक्त संग नहीं प्राप्त, वो सुनने के बाद भी उठेगा वही 8 बजे 9 बजे से करके। ये बातें अब आगे टीका में आएंगी। भक्त संग, वैष्णवों का संग और शास्त्र श्रवण, उसके द्वारा व्यक्ति को समझ में आता है कि ना ये हमें नहीं करना चाहिए। जैसे मैं समझ रहा हूँ कि, अ, अभी होटल में बुकिंग वुकिंग तो होगी आप लोगों की खाने पीने की, तो नहीं होगी, क्योंकि व्यक्ति भगवान का प्रसाद ही ग्रहण करता है, यद्यपि उसकी इच्छा हो सकती है। और आप देख रहे हो कि अब तो इच्छा भी समाप्त हो गई होगी बाहर के, बोलो यस, हाँ यस, हाँ ठीक है, बाहर खा, खाने पीने की है कि नहीं? दुबे जी अमेरिका में कुछ खाते नहीं रहे उधर उधर के रेस्टोरेंट में, हाँ ठीक है। अब इनके पास तो पैसा भी है और कैमरा भी नहीं लगा रखा हमने, तब भी नहीं खा रहे हैं दुबे जी। आप, अ, ओम प्रकाश वो कह रहे हैं टीका नहीं है तो कैसे पढ़ूंगा, आप ग्रुप में आ जाइए। द्रोण इत्यादि के नवीन देह से यहाँ मतलब शाश्वत शरीर है, ना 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 ना। देखिए भगवान यहाँ नहीं बोल रहे हैं कि ये लोग मरेंगे तो मेरे पास आएंगे, ये नहीं बोल रहे हैं, लेकिन ये तो दृष्ट है कि मानो मारे भी जा-, जाएंगे। अगर देखिए मारे जाएंगे तो पहली बात तो उनको स्वर्ग से प्राप्त होगी, और अगर मान लो यहीं पे दोबारा जन्म लिया तो भी उनको नवीन देह प्राप्त होंगे। नवीन देह मतलब नवीन भौतिक शरीर प्राप्त होंगे, ये बात है। तो अच्छा इधर बात छूट गई भाई, इस देह, देह में परिवर्तन देख रहे हो कि नहीं? तो युवावस्था प्राप्त होने में इस जीवन में सुखी होता है व्यक्ति। तो ये बुढ़ापे का शरीर छूट करके युवावस्था प्राप्त हो गए, नया देह प्राप्त होगा, तो दुखी होने की क्या जरूरत है? आप समझ रहे हैं, एक कंटिन्यूटी को हम नहीं देख पा रहे हैं, मृत्यु को एक डिसकंटिन्यूटी के रूप में देख रहे हैं। शायद ये कठिनाई होगी। Are you able to see? उसको एक ब्रेक मान रहे हैं, बट इट्स एक्चुअली, आप अगर मैथमेटिक्स पढ़े हो, एक ग्राफ चल रहा है, उसमें बीच में ब्रेक आ जाता है, फिर आगे वो चलता है, लेकिन ऐसा ब्रेक नहीं है। प्रभुपाद जी समझाए थे मृत्यु क्या है, सोने के जैसा, सोया व्यक्ति उसका फिर उठ करके आ जाए, फिर वो, is it not heavy to accept? सोया उसके बाद फिर उठ करके फिर नया शरीर चालू करते। तो ये कंटिन्यूटी ऑफ ग्राफ है। ओके, सबको समझ में आ गया। छह महीने की sleep. So will stop here. Shrimad Bhagavad Gita की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, दाई गौर प्रेमान।